नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से RS study government jobs में। दोस्तों, रेलवे और स्टडी जॉब से रिलेटेड सभी प्रकार का इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम दोस्तों मिलता रहता है। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, और साथ में बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि सभी जानकारी आपको समय पर मिलता रहे। आज का ये नए वीडियो दोस्तों नए कैंडिडेट के लिए है जो रेलवे में न्यू न्यू ज्वाइनिंग लिए हैं और जो gdce form apply करना चाहते हैं उनको दोस्तों exam group के सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है। वो प्रत्येक प्रकार के ट्रेड ले चुके हैं सभी कैंडिडेट, और कौन से ट्रेड के लिए कौन सा exam group select करना है वो उनको बहुत डाउट है। तो वो डाउट को आज हम क्लियर करने जा रहे हैं। तो अगर आप रेलवे में नए ज्वाइनिंग लिए हैं और अगर आपको भी डाउट है तो वीडियो में बने रहे, मैं आपका आज सारा डाउट जो है क्लियर कर देने वाला हूं यहाँ पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों नए कैंडिडेट को यहाँ पर marksheet अपलोड में जो है प्रॉब्लम आ रही है, तो दोस्तों मैं वो भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लास्ट में बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारे पास यहाँ पर रेलवे रिक्रूटमेंट सेल का ऑफिशियल नोटिस है, जो कि दोस्तों पिछली बार एक आठ दो हज़ार तेईस को डेट को इशू किया गया था, जिसमें फॉर्म अप्लाई का डेट तीन आठ दो हज़ार तेईस और क्लोजिंग का डेट दोस्तों दो नौ दो हज़ार तेईस। लेकिन जो न्यू यहाँ पर नोटिफिकेशन दिया गया है उसके अनुसार दोस्तों जो नया फॉर्म अप्लाई फिर से रीओपन किया गया है वो ग्यारह दस दो हज़ार तेईस से लेकर इकतीस दस दो हज़ार तेईस को शाम के छः बजे तक यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसमें दोस्तों सभी कैंडिडेट जो पहले अप्लाई कर चुके हैं उनको अप्लाई यहाँ पर नहीं करना है। जो नए कैंडिडेट है, जो नए रेलवे का मेंबर बने हैं, जैसे कि जो दो आठ इक्कीस से एक आठ तेईस के बीच में जो कैंडिडेट यहाँ पर न्यू मेंबर जो ज्वाइन किए हैं, सिर्फ वही कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं फिर से। अब हम बात कर लेते हैं exam group का। तो exam group में दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो आईटीआई किए हुए हैं और एक्ट अप्रेंटिस भी किए हुए हैं, और बहुत सारे कैंडिडेट दोस्तों डिप्लोमा डिग्री भी किए हुए हैं। तो वो कैंडिडेट जो है exam group कैसे सेलेक्ट करेंगे? बहुत सारे लोगों ने ट्रेड जो ले रखा है लेकिन उनको मालूम ही नहीं है कि वो कौन से इंजीनियरिंग में आते हैं। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको राइट साइड में जो है आपका यहाँ पर exam group दिया गया है, और सॉरी राइट साइड में यहाँ पर आपको ट्रेड दिया गया है और लेफ्ट साइड में दोस्तों यहाँ पर exam group दिया गया है। तो पहला exam group है दोस्तों आपको electrical engineering and combination of various stream of electrical engineering. अब पता कर लेते हैं कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत दोस्तों कौन-कौन से ट्रेड आते हैं। तो दोस्तों इसमें सबसे पहला ट्रेड आता है electrician, instrument mechanic, wireman, welder, refrigeration and air conditioner mechanic. ये सभी जो है दोस्तों ट्रेड जो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत आता है।
अब यहाँ पर दोस्तों दूसरा exam group है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। वो था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और ये है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। इसके अंतर्गत में दोस्तों आता है कौन कौन से trade, electronics mechanic, mechanic radio and TV, ये तीन ट्रेड आते हैं दोस्तों जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के अंतर्गत में। अब है हमारा तीसरा exam group mechanical engineering and combination of various stream of mechanical engineering. यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग भी आता है और कॉम्बिनेशन भी आता है। तो इसमें दोस्तों कौन कौन से ट्रेड आते हैं, इसमें सबसे पॉपुलर ट्रेड है दोस्तों fitter, mechanic motor vehicle, tractor mechanic, mechanic diesel, turner, machinist, refrigeration and air conditioning mechanic, heat engine और मिलवाइट मेंटेनेंस मैकेनिक। ये सारे ट्रेड जो है दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत में आता है। अब हमारा चौथा यहाँ पर exam group है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। ऑटोमोबाइल से ही यहाँ पर आपको दोस्तों क्लियर दिख रहा है कि यहाँ ऑटो जो वाहन होते हैं उससे रिलेटेड जो ट्रेड लिए हुए हैं वो ऑटोमोबाइल में आते हैं। तो ऑटोमोबाइल में यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों mechanic motor vehicle, tractor mechanic, mechanic diesel, heat engine और refrigeration and air conditioning mechanic, ये सारे जो ट्रेड है वो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के अंतर्गत में आते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर पांचवा जो exam group है ये दोस्तों अलग है, ये किसी भी ट्रेड से रिलेटेड नहीं है दोस्तों। ये रिलेटेड किससे है तो ट्वेल्थ, जब आपने बारहवीं किया है दोस्तों, अगर उस समय अगर आप साइंस लिए होंगे तो आप इससे रिलेटेड ये पांचवा exam group है। साइंस में आप फिजिक्स और दोस्तों मैथ यहाँ पर लिए हैं, तब आप यहाँ पर ये H S C ten plus two with physics math, यहाँ पर फिजिक्स एंड मैथ वाले जो पी सी एम जो होते हैं उसको आप सिलेक्ट करके और यहाँ पर इलेक्ट्रिकल या फिर किसी भी प्रकार का टेक्नीशियन दोस्तों यहाँ पर आप बन सकते हैं अगर आप बारहवीं में साइंस लिए हुए हैं तो। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं जिसमें मैं आपको कुछ बता दे रहा हूँ। ये संजीत कुमार सिंह जी हैं जिन्होंने नौ घंटे पहले यहाँ पर कमेंट किया है कि सर हम इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक से आईटीआई किए हैं तो हम ट्रेड में पीसीएम ले सकते हैं क्या, प्लीज़ बताएँ। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप ट्रेड सेलेक्ट नहीं करना चाहते हैं और साइंस लिए हुए तो आप बिल्कुल पीसीएम ले सकते हैं। वही दूसरे जो हैं यूजर जो कमेंट किए हैं वो उनका क्या है कि marksheet अपलोड नहीं हो पा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर कई सारे लोगों का प्रॉब्लम जो है वो marksheet यहाँ पर अपलोड नहीं हो रहा है, तो ये दूसरा प्रॉब्लम है, ये मैं आपको अभी सॉल्यूशन कर देता हूँ इसका। बहुत सारे कैंडिडेट दोस्तों मोबाइल से फ़ोटो खींचकर और अपलोड करते हैं, तो यहाँ पर आप मोबाइल से फ़ोटो खींचकर बिल्कुल भी अपलोड नहीं करें। सबसे पहले आपको क्या काम करना है कि स्कैनर से दोस्तों आपको 200 डी 200 DPI में यहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद दोस्तों उसको आपको कंप्रेस्ड करना है। कंप्रेस्ड करने के बाद उसका साइज जो है कम करना है और कम करने के बाद दोस्तों आपको उसको 200 केबी के अंदर 200 केबी के अंदर यहाँ पर पीडीएफ में बनाना है और फिर यहाँ पर दोस्तों आपको अपलोड करना है। ऐसे अगर आप अपलोड करते हैं तो आपका सर्टिफिकेट दोस्तों बिल्कुल अपलोड हो जाएगा, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों और अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।